Hello everyone, welcome to the all new session of Trading Unlimited. आज के लेक्चर में हम लोग अपनी पुरानी सीरीज़ जो अभी चल रही है प्रीवियस लेक्चर से ही कंटिन्यू करते हैं अपनी डिस्कशन को। हम लोग बात कर रहे थे are charts under our control, journey towards option selling. ठीक है, सबसे पहले डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बातें जानना चाहूँगा आपसे। वैसे तो ये एडवांस लेवल की बातें हैं जो कि ऑप्शंस की पर्टिकुलर क्लास में आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी, लेकिन फिर भी जितना अभी तक मैंने बताया तो उसके बेसिस पर मैं कुछ चीज़ें जानना चाहूँगा आपसे। वो ये है, मैं चार बातें लिख रहा हूँ। हम्म, ठीक है, मुझे आप ये, ये बताओ सब लोग, जब हम कॉल बाय करते हैं तो हम क्या हैं, ऑप्शन बायर है कि ऑप्शन सेलर है? क्या है हम लोग? सब, सब लोग बताओ सोचकर। ऑप्शंस बायर हैं, राइट?
यानी कि हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है कि किसी भी डिमांड जोन पर, ऑब्वियसली बात है हम एंट्री किसी ना किसी डिमांड जोन पे तो लेंगे, किसी भी डिमांड जोन पर प्राइस आए और वहां से क्या कर जाए, प्राइस ऊपर राइज कर जाए, कुछ ही है, ठीक है। जब हम लोग पुट बाय कर रहे हैं तो हम लोग क्या है, ऑप्शंस बायर ही हैं, हम लोग ऑप्शंस बायर ही हैं। और यहाँ पर भले ये पुट है लेकिन फिर भी मैं इसको, चलो रेड बना देते हैं। यहाँ पर मुझे प्रॉफिट कब होगा, मेरा पोर्टफोलियो ग्रीन कब होगा, यहाँ पर मेरी एक्सपेक्टेशन क्या है, मार्केट जब जितना नीचे जाएगा उतना मुझे क्या होगा, उतना क्या होगा, प्रॉफिट। जब हम कॉल शॉर्ट करते हैं तब हम क्या है, एक मिनट रुकना, एक मिनट रुकना, इसको हटाते हैं क्योंकि यहाँ पर भी हमारा, हाँ हाँ ठीक है, यहाँ पर भी हम ऑप्शन बायर्स ही हैं, ठीक है। हाँ, कॉल शॉर्ट जब हम करते हैं तो हम लोग क्या है, ऑप्शन, ऑप्शन सेलर है, ठीक है। और कॉल शॉर्ट जो, ठीक है, ऑप्शन सेलर है, ओके कोई नहीं, वो भी मैं आपको बाद में बताता हूँ। और जब हम पुट शॉर्ट करते हैं तब हम क्या है, ऑप्शन सेलर्स। अब मुझे ये बताओ, अब मुझे ये बताओ जरा, कॉल बाय कहां पर होती है, डिमांड जोन पर कि सप्लाई जोन पर?
पुट बाय कहां पर होती है? अब आपने बोला कॉल शॉर्ट करना और पुट शॉर्ट करना, उसमें हम ऑप्शन सेलर हैं, तो कॉल शॉर्ट हम कहां से करते हैं, मतलब सप्लाई जोन से कि डिमांड जोन से? अब यहाँ पर कोई आपको एक, एक मिनट, आपको वैसे तो पता ही है कि कोई प्रॉपर जोन तो बनाते नहीं हम दो लाइन खींचते हैं, राइट? जैसा कि अभी तक आपने प्रीवियस लेक्चर को देखते हुए जो होमवर्क मुझे सेंड करा, सही बोल रहा हूँ ना? जैसे यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ पर देखो मिसबा ने क्या करा है, एक लाइन ही तो खींची है प्रॉपर, कोई यहाँ पर rally base, rally base and drop कोई ऐसा सप्लाई जोन तो बनाया नहीं है, रेंज प्रॉपर मार्क करके लोएस्ट बॉडी हाईएस्ट विक, दो लाइन खींची है यहाँ पर, ठीक है, यही करा है उसने। तो अब इसके बेसिस पर आप क्या कहोगे कि कॉल शॉर्ट हम कहाँ से करते हैं? वैसे जनरली अगर मैं बोलूँ तो डिमांड जोन के सप्लाई जोन, और हम लोग पुट शॉर्ट कहाँ पर करते हैं? ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनना मयूर, सब लोग मेरी बात ध्यान से सुनना। ये कोई भी सप्लाई जोन है in terms of option selling, या फिर मैं यहाँ पर अभी जोन ना कह के इसको कह देता हूँ, ये सप्लाई जोन के टर्म्स में आपने एक लाइन खींच ली कोई भी, ये आपका डिमांड जोन है in terms of option selling, और या फिर मैं कह देता हूँ in terms of option selling आपने कोई भी एक लाइन खींच ली, ठीक है। जब आप यहाँ पर मुझे बोल रहे हो कि आप नीचे डिमांड जोन पर यहाँ पर क्या करते हो, पुट शॉर्ट कर देते हो, सप्लाई जोन पे क्या करते हो, कॉल शॉर्ट कर देते हो। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, इसका आंसर देना मुझे। जब आप पुट शॉर्ट करने का एक्शन अपना रहे हो तो आप उस पर क्या हो, आप वहां पर बुलिश हो कि बियरिश हो? मतलब आप क्या चाहते हो कि आपकी प्राइस जहां पर, जिस जोन पर आपने, जिस लाइन पर आपने पुट शॉर्ट कर रखा है, उस स्ट्राइक प्राइस से आप प्राइस को कहां रखना चाहते हो, ऊपर के नीचे? आपको प्रॉफिट कब होगा, कब होगा?
ऊपर, है ना, क्योंकि अगर नीचे आया तो मयंक पता है ना, ये अगर ब्रीच हो गई, लक्ष्मण रेखा है ना, अगर ये टच हो गई तो माइनस में दिखाने लगेगा हमारा पोर्टफोलियो में, है ना, एक साइड माइनस में हो जाएगी मयूर, ठीक है, क्लियर है ये। कॉल साइड हो सकता है मयूर उस टाइम पर प्रॉफिट में चल रही हो, लेकिन प्राइस अगर यहाँ पर जहां पर आपने पुट शॉर्ट करा है जिस स्ट्राइक प्राइस से, अगर उसको टच कर गई या उसके नीचे घुस गई है ना, तो वहां पर आपका पोर्टफोलियो रेड हो जाएगा। तो तो पुट शॉर्ट में हम लोग क्या है, ये चीज़ें समझना जरूरी है, तभी मैं आज की क्लास में आगे बढ़ूंगा। जैसा कि मैंने आपको बताया था चार मार्केट्स में आपको वो होमवर्क करना है, एक का होमवर्क मैंने बता दिया आपको क्रिप्टो मार्केट का, अभी आगे और डिस्कस करते हैं कि आज हम कौन सी मार्केट लेंगे और उसको देखना कहाँ पर है, स्ट्राइक प्राइसेस कहाँ से मिलेंगे। लेकिन फिलहाल मुझे ये बताओ, पुट शॉर्ट में आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है कि प्राइस क्या रहे, इसके ऊपर रहे, इसके ऊपर रहे, यानी कि when you are shorting a put, आप उसमें क्या हो, वैसे तो जनरली आप क्या सीखते हो हमेशा, पुट हमेशा कब आपको प्रॉफिट देता है, पुट हमेशा कब प्रॉफिट देता है आपको, जब मार्केट क्या कर रही हो, गिर रही हो। लेकिन वो तब होता है जब आपने पुट को बाय कर रखा है, पुट को बाय कर रखा है। जब आप पुट को शॉर्ट करते हो तो आप कैसे हो मार्केट में, यू आर बुलिश, आप चाहते हो उस स्ट्राइक प्राइस से ऊपर रहे मेरी प्राइस, ऊपर रहे। अब कॉल शॉर्ट आप कब करोगे बताओ, आप क्या चाहते हो कि इसके ऊपर जाए प्राइस कि नीचे जाए, प्रॉफिट कब होगा? हाँ जाए भले ही ना, लेकिन इसके नीचे रहे, क्योंकि हम शॉर्ट कर रहे हैं तो उसका मतलब हम Option Selling कर रहे हैं और यहां पर हमें एक्यूरेसी नहीं चाहिए कि अब ये ऊपर बढ़ता रहे बढ़ता रहे, बढ़ जा बढ़ जा बढ़ जा, हमें ये नहीं चाहिए। हमें बस ये चाहिए मयूर, इस लक्ष्मण रेखा तक कदम ना रखा जाए, फिर चाहे वो साइडवेज घूम के ऊपर जाता जाए नीचे जाता जाए, उससे मुझे कुछ नहीं लेना देना, उससे मुझे कुछ नहीं लेना देना। मैं हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी का गेम चला ही नहीं रहा हूं यहां पर, मैं यहां पर बिजनेस कर रहा हूं कि बस इसके नीचे रह जाए। मेरे जो सारे प्रोडक्ट है, मैंने एक दिवाली सेल लगा रखी है, मान लो हम दुकानदार हैं और या बिजनेसमैन है कि यार ये सारे बिक जाएं, बस न्यू ईयर से आने से पहले कोई भी स्टॉक ना पड़ा रहे। हम बिजनेस कर रहे हैं प्योर यहाँ पर। हमें ये नहीं चाहिए कि लोग हमारा करोड़ों करोड़ों का सामान खरीदने वो खरीदे। हम ये चाह रहे हैं भाई पाँच सौ रुपये का भी खरीदे, लेकिन गोडाउन में एक सिंगल प्रोडक्ट नहीं बचना चाहिए, सब बिक जाए, ताकि हम न्यू ईयर पर एक फ्रेश क्या कहते हैं कुछ भी प्रोडक्शन कर सकें। तो यहां पर कोई बिजनेसमैन की कोई एक्यूरेसी नहीं है, वो बस एक ये लेकर चल रहा है कि भैया ओवरऑल में प्रॉफिट में होना चाहिए। हाँ, कॉल शॉर्ट में आप क्या हो, आप बियरिश हो, क्योंकि आप चाहते हो कि इसके नीचे रहे प्राइस, और पुट शॉर्ट में आप बुलिश हो। तो यहां से दो चीजें निकल कर आती हैं, दो चीजें क्या निकल कर आती हैं, देखो, कॉल बाय करना और पुट शॉर्ट करना, पुट बाय करना और कॉल शॉर्ट करना। ये सेम है। सेम इन द सेंस ये है कि मतलब आप में, आप यहाँ पर जो हो, आप यहाँ पर जो हो, you are bullish on this and you are bearish on this. इन सबको हटा दो, बाकी ये समझाना चाह रहा था। अभी हमेशा के लिए आपका फिक्स हो गया। जब हम ऑप्शंस की क्लासेस भी करेंगे, ऑप्शन सिर्फ ऑप्शन की क्लासेस लोग समझते हैं कि भाई ऑप्शन की क्लासेस करवा दो कुछ बहुत चमत्कार हो जाएगा, ऑप्शन की क्लास में शायद से कोई ऐसी घुट्टी या तंत्र मंत्र है कि जिससे हम मतलब पोर्टफोलियो करोड़ों का कर लेंगे। सारा game Trading In The Zone elementary classes में ही छुपा हुआ है। ऑप्शन सिर्फ इस स्ट्रेटजी का खेल है। अब ऑप्शन की क्लास में शुरू करूंगा तो वहां पर मैं दोबारा टर्म लेने वाला हूं। तो अब इसको जब आप चार्ट पे रैली, बेस, ड्रॉप, ईएमए कैसे प्लॉट करना होता है, डिमांड जोन क्या होता है, सप्लाई जोन क्या होता है, प्राइस साइडवेज कब जाएगी, जब आपको यही नहीं पता है तो आप ये जानकर क्या कर लोगे। तो मतलब मैं बताना ये चाह रहा हूँ, ऑप्शंस की क्लासेस में कोई भी थ्योरी नहीं पढ़ाई जाती है आपको, उसमें आपको स्ट्रेटजी सिखाई जाती है कि प्राइस अगर यहाँ पर है तो वो आप क्या करोगे। तो जो Trading In The Zone elementary, मतलब जो भी हमारी Elementary क्लासेस चल रही है, वो तो हमारे कोर्स का नाम है Trading In The Zone. Elementary classes जो अच्छे से नहीं करता है तो फिर वो यही पूछ के रह जाता है, सर ये सप्लाई जोन कहाँ पर है, आपने यहाँ पर सप्लाई जोन क्यों बनाया, आप क्यों कह रहे हो कि यहाँ पर ये साइडवेज है मार्केट, सर ये ई एम ए ट्वेंटी को क्यों यूज़ करा है आपने, ये यहाँ पर मूविंग एवरेज फिफ्टी को यूज़ क्यों नहीं करा है, आप यहाँ पर डबल डबल लाइन्स क्यों प्लॉट कर रहे हो। तो वो फिर इसका मतलब उसने बेसिक क्लासेस अच्छे से नहीं कर रखी होती है। तो सारी बातों में एक बात आज ये भी करना ज़रूरी थी, मतलब आगे बढ़ने से पहले, क्या आपको ये सारी बात समझ में आई जो मैंने बोली, बताओ।
और कल आपने यही तो करा है, कल के होमवर्क में आप सबने यही तो करा है। और लेकिन ये आपने कहाँ पर करा है? क्रिप्टोज में। मैंने आपको बताया था कि आपको डेली बेसिस पर चुनना है, सेलेक्ट करना है अलग-अलग मार्केट, कोई भी तीन या चार चीज़ें ले लो और रिजल्ट का वेट करो और देखो कि आपके जोन में वो चीज़ आई है कि नहीं आई है। ईशा, एक इंपॉर्टेंट चीज़, आप ये नहीं लिखते हो, आप यहाँ पर लिखो तो कि पुट आप ले रहे हो, जैसे मैं दिखाता हूँ यहाँ पर आप पुट क्या कर रहे हो, मैं क्या मान लूँ इस जगह पर कि आप पुट बाय कर रहे हो, शॉर्ट कर रहे हो, क्या है? लिखो तो उसको कि पुट शॉर्ट कर रही हूँ मैं यहाँ से, और ऊपर कॉल शॉर्ट कर रही हूँ, ठीक है। हाँ, नहीं नहीं कोई बात नहीं। और ये आपने अच्छा करा कि यहाँ पर थर्टीन जनवरी की लाइन मार दी, और एक लाइन ऐसे भी कर दो जैसा मयंक ने आ, दिया था। मयंक ने जैसे अपना ये सिक्स जनवरी पे वर्टिकल लाइन मार दी कि यहाँ से उसने जो है पोजीशन बनाई है अपनी, है ना। सिक्स जनवरी पे मार दी उसने लाइन कि यहाँ से उसने स्ट्राइक प्राइस इस दिन चुनी है, इस दिन वो ट्रेड में एंटर करा है। अब now he is waiting, now he is waiting for the result, thirteen जनवरी का, तेरह जनवरी का रिजल्ट का वो वेट कर रहा है। एंड uh, मिसबा का मुझे हर किसी की एक यूनिक यूनिक बात है, मुझे मिसबा का जो होमवर्क शीट है ना वो बहुत पसंद आई है। तो ये है मिसबा की शीट जिसमें उसने, जैसा कि मैंने बताया था, उसने प्रॉपर जो नेम है, तो मिसबा यहाँ लिख लेना आप, ये नेम है, ठीक है, कोई भी किसी भी चीज़ का stocks वगैरह का। तो आपने इथीरियम चुना है, वेरी गुड। आपने डे एंड डेट ये सारा लिखा है, छः जनवरी फ्राइडे, ठीक है, स्ट्राइक प्राइसेस, और उसने ये भी लिखा है कि देखो ये जो पुट शॉर्ट कर रही है वो डिमांड जोन पे कर रही है, कॉल शॉर्ट कर रही है वो सप्लाई जोन पे कर रही है, ठीक है। स्ट्राइक प्राइसेस का उसने नाम लिखा है, जैसा कि ऑप्शन ग्रीक्स जो उसको भेजा गया था, और एक्सपायरी कब होगी ये उसने लिखा है। थोड़ा सा मैं इस को ठीक कर लेना, दिस इज थर्टीन जन, ठीक है। आपने लिया है ये ट्रेड सिक्स जनवरी को और ये जो एक्सपायरी है वो थर्टीन जन। एक्सपायरी क्या पहले से ही प्री प्री डिटरमाइंड होती है क्या? प्री डिटरमाइंड होती है क्या? ठीक है, तो बस यहाँ पर उसको या वो अपना रिजल्ट फिर लिख देगी कि <clears throat> जो ट्रेड है वो उसके अकॉर्डिंग वर्क करा या फिर नहीं करा, ठीक है। अब दोस्तों आज के लेक्चर में हम क्या करने बैठे हैं, आज के लेक्चर में हम बेसिकली क्या है कि हमने जो नंबर वन सिनेरियो है हमारा, दैट इज क्रिप्टोज के अंदर चार्ट्स को कंट्रोल करना, ये देख लिया है। आज हम बात करेंगे आज हम बात करेंगे stocks की, और stocks के अंदर पहले अभी Option Selling की बात करते हैं, क्योंकि अभी ऐसी इंडिया के अंदर कोई ऐप नहीं है जहां पर आप अमेरिकन stocks या किसी और कंट्री के stocks में सेलिंग कर सको। बाय तो कर सकते हो, सेलिंग वाला आ, मेरे हिसाब से जहाँ तक मेरी नॉलेज है अभी तक तो ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। और इंडियन stocks ही इतने सारे हैं कि मुझे नहीं लगता कि आप कभी भी उनसे फ्री हो पाओगे कि आप मतलब Option Selling करने क्रिप्टोज में करोगे, कमोडिटी में करोगे, फॉरेक्स में करोगे, करेंसी पेयर्स में करोगे, stocks में करोगे, इंडियन स्टॉक में, फिर आपको ज़बरदस्ती वहाँ पर जाकर यूएसए के stocks में Option Selling क्यों करनी है, ठीक है। आप जब फ्री नहीं हो पाओगे ऐसे, ठीक है, मतलब आप बिजी, ये मतलब आपकी लर्निंग आपको बिजी ही इतना रखेगी, जब आपका पैसा बन रहा होगा तो ज़बरदस्ती आप क्यों फालतू में अपने आप को और थकाओगे स्क्रीन के आगे बैठ बैठ के, ठीक है। तो यहाँ पर जो बात हो रही है stocks की, वो हो रही है इंडियन मार्केट की। अब इसके लिए क्या है कि आपको ये जो stocks की जो स्कैनिंग करनी है, जो ट्रेडिंग व्यू से अगर आप चाहो तो वहां से कर लो, या फिर इसके लिए जो आपको पता है कि हमारी ट्रेड टाइगर पर जो बिग ट्रेड लिस्ट है, जहां पर लगभग 300 प्लस stocks जो है वहां पर दे रखे हैं, आप उनको एक एक को किसी को चुन लो जो आपको ठीक लगे। मैं तो कहूँगा बल्कि आप ऑर्डर में चलते चलो, जैसा कि अभी तक हम अपनी क्लासेस कर रहे थे ना, मैं आपको बोलता था लेटर ए से लेकर लेटर ऐसे होते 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 लेटर जेड तक, आप एक एक करके सबको देखने की कोशिश करो। एक बात और, एक बात और, आपके जो stocks है ना, एनएसई वाले चुनना, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज वाले। कुछ कुछ stocks ऐसे होते हैं जो एनएसई और बीएसई दोनों में रजिस्टर्ड होते हैं। अगर आप एनएसई वाले देख लोगे ना, तो एनएसई में जो भी ये बिग ट्रेड लिस्ट में जो stocks है ना, इनमें से 90% के अंदर उनमें ऑप्शंस बाइंग सेलिंग होती है। बिग ट्रेड लिस्ट में सभी stocks ऐसे नहीं होते कि जिसमें आपको ऑप्शन चेन मिल जाएगी कि हर एक स्टॉक में ऑप्शंस की ट्रेडिंग भी होती है, नहीं, ऐसा नहीं होता। मतलब अगर हम ये सोचें कि इंडियन मार्केट के अंदर हर एक स्टॉक जो है उसमें Option Buying Option Selling होती है, नहीं, ऐसा नहीं होता। क्योंकि अगर ऐसा होता तो फिर एक बार बताओ, ये जो एक एक रुपए के स्टॉक है जो कि सालों सालों नहीं बढ़ते हैं, <laughs> इसमें फिर आप कुछ किसी को कुछ सीखने की जरूरत ही नहीं थी। दो यहाँ से लाइनें मारो, एक पे पुट शॉर्ट करो, एक पे कॉल शॉर्ट करो, और महीनों महीनों सालों सालों के लिए Option Selling करके बैठ जाओ बार बार। ऐसा भी नहीं होता, ठीक है।
और वो ऐसा नहीं है कि ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो चला के वो अलाउ नहीं करते हैं। देखो हमारा मतलब कोई भी जो कंपनी है ना, ये कंपनी डिसाइड करती है कि हमारा स्टॉक हम ऑप्शंस की ट्रेडिंग के लिए लिस्ट करवाना चाहते हैं कि नहीं करवाना चाहते हैं। कोई भी कंपनी जो है या जो stocks है वहाँ पर अगर इतनी ज़्यादा लिक्विडिटी या वॉलेटिलिटी होती नहीं है कि वहाँ पर अलग-अलग जो लोग हैं वो आए मतलब ये ट्रेडिंग वगैरह करने ऑप्शंस की टर्म्स में, और उसका प्राइस भी बड़ा चीप है, तो कोई उसमें ऐसे एंटर नहीं करता। तो बात यह है कि कुल मिलाकर सौ बातों की एक बात, हर एक स्टॉक जो होता है वो ऑप्शंस की ट्रेडिंग के लिए अवेलेबल नहीं रहता, लेकिन फिर भी those stocks which are registered in under NSE, उसके आ, उसके अंदर आपको 90 से 95% स्टॉक जो हैं वो आपको मिल जाएंगे। और कोई भी स्टॉक अगर ऑप्शंस के अंदर अगर अवेलेबल होता है तो अब ऐसा नहीं होता कि जो Option Buying के लिए अवेलेबल है तो वो Option Selling के लिए अवेलेबल नहीं होगा, सेलिंग के लिए अवेलेबल है तो बाइंग के लिए अवेलेबल नहीं होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। ये तो लॉजिक वाली बात है कि भैया जहां पर मुझे कॉल और पुट दिख रहा है तो मेरे ऊपर कोई ये बंदिशें लगा ही नहीं सकता कि मैं इसको सिर्फ बाय कर सकूं, मैं इसको सेल भी कर सकता हूं। क्योंकि अगर सेल नहीं कर सकता हूं या कर सकती हूं तो फिर बेचूंगा कैसे खरीदने के बाद, बेचूंगा कैसे खरीदने के बाद? तो यानी कि सेलिंग पहले से भी हो सकती है। शॉर्ट कर देना, कुल मिलाकर बात यह है, इसको शॉर्ट कर देना और इसको लॉन्ग कर देना, एक ही बात होती है। क्या चीज, कौन सी, कौन सी वाली बात? हाँ मतलब एक बात बताओ ना, अगर जो चीज सेलिंग के लिए अगर अवेलेबल ही ना हो तो मैं बाय तो कर लूंगा इसको, किसी भी चीज को, उसके कॉल ऑप्शन को, तो फिर वो, फिर वो सेलिंग कैसे होएगी, फिर उसकी सेलिंग कैसे होएगी? और जहां पर कॉल और पुट जब भी ये जिंदगी में टर्म्स आ जाए आपके सामने, किसी भी मार्केट के सामने, तो बस आप ऐसा समझ जाया करो कॉल और पुट कभी भी अंधाधुंध नहीं होते हैं। क्योंकि मैंने जैसा कि आपको बताया फ्यूचर्स की ट्रेडिंग का और ऑप्शंस की ट्रेडिंग का, अभी हम फ्यूचर्स की कोई बात ही नहीं कर रहे हैं, फ्यूचर्स के लिए तो दो वर्ड होते हैं, लॉन्ग और शॉर्ट, उसके भी हम बात ही नहीं कर रहे हैं। ऑप्शंस जहां पर है और जहां पर फ्यूचर्स वर्ड है, तो आप एक चीज समझो, कोई सी भी मार्केट हो, आप बस इतना इमेजिन कर लेना कि भैया अगर मुझे यहां पर सीई और पीई नाम दिख रहे हैं ना, इसकी एक्सपायरी जरूर होती होगी। ऐसा हो नहीं सकता बिना एक्सपायरी के। भाई ठीक है एक्सपायरी नहीं होती है, बहुत अच्छी बात है। मेरे पास तो इतने सारे लॉट साइज जो मैं एक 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 करके अगर शेयर खरीदता, उसके बियॉन्ड जाकर मुझे कम पैसों में इतने ज्यादा बल्क में शेयर मिल गए, अच्छी बात है। अगर एक्सपायरी नहीं है, मैं तो 10 साल के लिए होल्ड करके बैठ जाऊंगा, मैं तो अरबपति बन जाऊंगा। ऐसा नहीं होता लेकिन, क्योंकि एक्सपायरी इसलिए ही होती है कि एक पर्टिकुलर हमारी सामने डीलिंग चल रही है। जैसे कि आप अपनी इनिशियल क्लासेस याद करो, ये मार्केट एक ऐसे बेसिस पर चल रहा है कि मैं अपने ट्रेड्स इसलिए प्लेस कर पा रहा हूं क्योंकि सामने एक सेलर है, सामने एक सेलर है, मैं तभी तो उससे कुछ बाय कर पा रहा हूं। मेरा कुछ लेने का मन है दुकान में या मार्केट में, वो मार्केट में चीज अवेलेबल भी है, लेकिन मैं अपने प्राइस पे बाय नहीं कर सकता। मैं तो चाहता हूं फरारी मुझे 1 रुपए की मिल जाए, कौन दे देगा मुझे? सामने सेलर बेचने को तैयार ही नहीं है ना।
मैं ये चाहता हूं एलियंस का मुझे स्पेस शटल मिल जाए कहीं से इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में, अवेलेबल ही नहीं है वो। मेरे चाहने से क्या होता है? रियल दुनिया, रियल मार्केट और ये वाली मार्केट, कोई सी भी मार्केट हो, मार्केट ही मार्केट ही बस डिजिटल फॉर्मेट में ही तो है। वरना आप एक बताओ, जब हम कमोडिटीज में भी ट्रेड करेंगे, ये जो चना है, सोयाबीन वगैरह है, आप देखोगे इसके रेट वही हैं जो आपकी दुकानों पे, राशन की दुकानों पे हैं, वही मोल भाव चल रहा है। आप यहाँ पर एक बहुत अच्छे से आर्बिट्रेज ट्रेडिंग करोगे, वो भी मैं बताऊंगा कि आर्बिट्रेज ट्रेडिंग क्या होती है। ये भी एक नई फॉर्म ऑफ ट्रेडिंग है, मैंने कुछ टाइम पहले सीखी है कि मतलब आपको पता है कि दिवाली के टाइम पर सोने के भाव, चांदी के भाव बढ़ने वाले हैं, क्योंकि हर कोई खरीदेगा, हर कोई खरीदेगा। दिसंबर नवंबर के महीने में आपको पता है कि शादियों की लहरें आएंगी इंडिया के अंदर, तो गोल्ड के प्राइसेस बढ़ने ही बढ़ने हैं। हम वो अगस्त में ही बाय करके बैठ जाएंगे फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक भयंकर लेवल की रैली एंजॉय कर सके without doing nothing and sure short तरीके से कि भैया मार्केट तो बुलिश है क्योंकि गोल्ड के प्राइसेस तो बढ़ेंगे इस टाइम पर, सस्ता कोई कैसे बेच लेगा? जो चीज़ है ही लिमिटेड क्वांटिटी में, जो चीज़ है ही स्कार्स, इकोनॉमिक का प्रिंसिपल अप्लाई करो तो उसके तो दाम बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। और फेस्टिव सीजन पर सबकी डिमांड है, अगर रेट ही गिर जाएंगे तो बल्क में सोना इतना अवेलेबल है भी तो नहीं ना कि सब लोग खरीद सके उसे, तो रेट बढ़ाने ही पड़ेंगे दुकानदारों को। तो वो हम चार चार महीने पहले कॉन्ट्रैक्ट्स बाय करके बैठ जाएंगे और उसको कहते हैं कि मुझे पता था क्योंकि मेरे देश में फेस्टिव सीजन और इतनी ज़्यादा सोने चांदी की बिक्री होती है यहाँ पर, ठीक है, अच्छी बात है, उसको कहते हैं आर्बिट्रेज। वो मैं बताऊंगा कि आर्बिट्रेज ट्रेडिंग वर्क कैसे करती है। आर्बिट्रेज ट्रेडिंग कोई ऐसा नहीं होता कि मतलब कोई एक नया प्लेटफॉर्म है, कुछ भी है, एक नाम है, जैसे हम ये कॉल शॉर्ट कर रहे हैं, Option Selling कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ऐसे इसको आर्बिट्रेज कहते हैं कि मैं सस्ते रेट पर किसी से कुछ खरीदूंगा और महंगा दुकानदार जो मुझे सामने दिखेगा मैं उसको जाकर बेचाऊंगा, बस। और जब तक वो मुझे मिल नहीं रहा कोई मुझसे जिस रेट पर मैंने खरीदा था, मैं लॉस में तो बेचूंगा नहीं। भाई हर कोई बंदा ये चाहता है कि अगर वो अब फोन लेकर आ गया, एक हफ्ते बाद ही उसको फोन की जरूरत नहीं है, तो वही चाहता है जितना मैंने बाय करा था उसके क्लोज रेंज पे मिल जाए। रियल जिंदगी में तो हम फिर भी लॉस में बेच देंगे फोन, लेकिन यहाँ पर आर्बिट्रेज ट्रेडिंग के अंदर हम तब तक होल्ड करके उसको रखेंगे जब तक हमें कोई अपने मनपसंद का बायर सेलर नहीं मिलता। कि भैया मैं तो यही चाहूंगा कि यार अगर मैंने बीस हज़ार की कोई चीज़ खरीदी वो कम से कम कोई मुझसे बाईस हज़ार में, पच्चीस हज़ार में, दो लाख में कोई तो खरीदे, मैं उसको बीस की चीज़ उन्नीस में क्यों बेचूं? चाहे फिर मुझे एक महीना लग जाए, चाहे एक दिन लग जाए, चाहे एक साल लग जाए। क्रिप्टोज में होता है आर्बिट्रेज, मैं ये भी सिखाऊंगा क्रिप्टोज में कैसे आर्बिट्रेज करो। एक अलग प्लेटफॉर्म पे जाके सस्ते रेट का एक माना खरीद लो, दूसरे एक्सचेंज पर जाके मान लो मैंने छब्बीस रुपए का खरीदा और मैंने सौ खरीद लिए छब्बीस सौ रुपए के, अब वो कहीं पर किसी एक्सचेंज रेट पर रेट चल रहा है उसका तीस रुपए, और मैंने वहां पर जाकर बेच आया मैं उसको चार सौ रुपए का फायदा मुझे। यहां कुछ नहीं करा मैंने, यहां ना कैंडल देखी ना कुछ देखी, सस्ते रेट पे खरीदना है, किसी महंगे एक्सचेंज वाले को बेच देना है। ये भी बताऊंगा ये कैसे होता है।
मतलब there is no limit to learning. लेकिन फिलहाल हम आज के टॉपिक से डेविएट नहीं होते हैं, अपने टॉपिक पर आते हैं। सबसे पहले तो आ, आप कहीं पर भी चल जाओ ट्रेड टाइगर वगैरह पर, लेकिन ये वाले काम के लिए आप क्योंकि लाइनें वगैरह बनाओगे, प्रॉपर जोन्स वगैरह बनाओगे, आप ट्रेडिंग व्यू पे आ जाओ। ट्रेडिंग व्यू पे आप आए, शेर खान की आ, जो क्या नाम है उसका, बिग ट्रेड लिस्ट, आप उससे देख लो। चाहे यहाँ पर आप डायरेक्टली अगर आपको कुछ कुछ नाम आते हैं तो आप कुछ कुछ stocks वो देख लो। बिग ट्रेड लिस्ट भी जैसे आप ऐसे करके बोल सकते हो, जिसके पास ट्रेड टाइगर आप में से नहीं है तो आप बोल दो किसी भी एक मेंबर को या फिर मुझे कि सर ए नाम के जितने भी stocks हैं उनका स्क्रीनशॉट ग्रुप पे भेज दो, हम एक एक करके उसमें स्टडी करते रहेंगे, ठीक है। और वो आपको धीरे धीरे करके पता लग जाएगा कौन कौन से ऑप्शंस में अवेलेबल है, कौन कौन से नहीं है। उसी की क्लास आज हम कर रहे हैं, ठीक है। चलो कोई भी एक स्टॉक बताओ मुझे ज़रा, इंडियन स्टॉक का कोई भी चुनो, बताओ मिसबा, कोई भी एक नाम बताओ। पीएनबी, मेरे दिमाग में भी यही चल रहा था, वेरी गुड। <laughs> पीएनबी, ठीक है। अगेन आपको टाइम फ्रेम मैंने लेने को क्या बोला है, टाइम फ्रेम लेने को क्या बोला है मैंने, जब आपको ये होमवर्क करना है are charts under your control वाला, या तो डेली या वीकली, ठीक है। फिलहाल आप डेली पे ही रहो, इससे कम मत जाना, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर है। अब पीएनबी में ऑलमोस्ट ये जैसे अभी ऊपर जा रहा है, आपको दिख रहा होगा, आपको लग रहा होगा ऐसा कि ये शायद से ना ऑल टाइम हाई पे चला गया इधर, तो कोई मुझे कुछ दिख, इसके बियॉन्ड में मार्क ही नहीं कर सकता, कर सकती। वो अभी मैं बताता हूँ। आप थोड़ा सा चार्ट को अगर जूम आउट करोगे ना तो ये आपको दिखेगा पीएनबी अभी आपको ऐसा लग रहा है ना, ये देखो, ये लो, ये लो। अब वो अलग बात है, ऑब्वियस ही बात है, इतनी दूर का स्ट्राइक प्राइस प्राइस नहीं मिलेगा आपको, वो अभी हम देखेंगे कि कौन सा अवेलेबल है कौन सा नहीं। लेकिन फिर भी ये डेली का चार्ट है एंड इंडियन Stock Market के अंदर दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था, एक्सपायरी जो होती है ना, एक्सपायरी वो हर थर्सडे होती है, मतलब उसके बियॉन्ड भी होती है, लेकिन हर थर्सडे मतलब ऐसा बनता है। देखो मैं आपको बताऊं, थर्सडे को मान लो अगर एक तारीख है तो अगली एक्सपायरी सात तारीख की होगी, क्योंकि वो अगला थर्सडे पड़ेगा। फिर उसके बाद जो थर्सडे पड़ेगा, ठीक है, फिर उस पर एक्सपायरी होगी चौदह तारीख को, फिर इक्कीस तारीख को, मतलब ये सारे थर्सडे पड़ रहे हैं, तो हर थर्सडे थर्सडे वाले दिन एक्सपायरी होती है, ठीक है। वो अभी हम देख लेंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पर अभी मुझे एक स्ट्राइक प्राइस बनाना है जैसे, और मैं चाहता हूँ कि मेरी उस रेंज में रहे, तो पीएनबी जैसा कि मुझे पता है कि आ, ऐसा स्टॉक है बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल नहीं हो सकता, एकदम से उठ नहीं सकता, बहुत बड़ी बड़ी कैंडल्स नहीं मिल सक बन सकती। <coughs> सॉरी, वो कैसे कह सकता हूँ मैं, इसकी पास्ट हिस्ट्री को देखते हुए, ठीक है, कि इसकी कैंडल्स में कोई बहुत ज़्यादा दम नहीं है। अगर मैं देखूँ तो कभी मैं इसको अगर कभी भी देख लूँ, इसकी कैंडल्स में कोई ऐसा नहीं है कि एक दिन मार्केट चीर फाड़ के बन गई हो कुछ भी करके, ऐसी इससे बड़ी कोई कैंडल मुझे अभी तक दिख ही नहीं रही है पूरे मार्केट के अंदर। ये वाली, ये मुझे एक लग रही है कि दूर दरार के इतिहास में पिछले तीन चार सालों में इससे बड़ी कोई कैंडल कोई बनी हो शायद से ही, ऐसा मुझे ये चार्ट बता रहा है। तो ठीक है, बन भी रही है तो उसके बाद फिर नीचे भी आ जा रहा है। तो यहाँ पर मतलब ये इसकी मूवमेंट जो है एक काइंड ऑफ साइडवेज का एक स्टॉक है। और मेरे पास अगर कैपिटल है तो ये मेरे लिए मतलब विष्णु जी की, मतलब आप ये मान लो कि कृपा है ये मेरे लिए। तो मैं एक रेंज बना रहा हूँ कुछ यहाँ पर, ये एक रेंज मैं बना रहा हूँ यहाँ पर, ये सेफ साइड के लिए एक और नीचे, वो मैं आपको बताऊंगा कि हम दो दो फ्यूचर में क्यों लेते हैं, लेकिन फिर भी मतलब एक रेंज बनानी है ना, तो वैसे तो एक एक, एक लाइनों से भी काम चल जाएगा। और एक ये वाली नहीं, ये तो ठीक है। यहां पर मैं, यहां पर मैं हम्म इस साइड में क्या करूंगा, हाँ ऊपर की साइड पे मैं क्या करूंगा यहां पर जल्दी बताओ। कॉल को शॉर्ट कर दूंगा, जस्ट अ मिनट, मैंने यहां पर कर दिया कॉल को शॉर्ट। एक और ले लेते हैं, और नीचे मैं क्या करूंगा यहां पर पुट को शॉर्ट कर दूंगा, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर एक स्ट्राइक प्राइस जो बनाई है, नीचे वाली को एक मिनट के लिए हटा देते हैं क्योंकि जनरली हम एक एक ही लेते हैं। ओके, अब इसका चार्ट आप कहाँ से देख सकते हो, मतलब आपको प्रॉपर स्ट्राइक प्राइस अगर देखनी है, जैसा कि मैंने आपको बोला आपको धन की रिक्वायरमेंट होगी। वैसे आप धन अगर आपके पास नहीं है तो एक होता है कि आप एनएसई की साइड पे जाओ, क्योंकि आप इंडियन स्टॉक के लिए वाला काम कर सकते हो और किसी मार्केट के लिए नहीं। आप नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर जाओ और वहाँ पर आप ऑप्शन चेन देखो, तो आपको करना क्या है दोस्तों, गूगल क्रोम पे आना है, आप यहाँ पर डालो जिसके पास धन नहीं है एनएसई ऑप्शन चेन, ये आपको पहला ऑप्शन दिख जाएगा option chain equity derivative W W W dot national stock exchange N S E India dot com. यहाँ पर आप आओ, कोई सा भी जो आपका स्टॉक है वो आपको पता भी लग जाएगा यहाँ पर एक तो, ठीक है, कि यहाँ पर अवेलेबल है कि नहीं है। बस वो आपको ये पता होना चाहिए कि वो निफ्टी का पार्ट है, फिर निफ्टी का, बैंक निफ्टी का, मिड कैप निफ्टी का, कोई बात नहीं। हम यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर देख लेते हैं पीएनबी। तो पीएनबी है क्या यहाँ पर? यस, ये रहा पीएनबी, यहाँ पर पीएनबी है। इसकी एक्सपायरी तीन है, पच्चीस जनवरी ऑटोमेटिकली मतलब अवेलेबल है, यहाँ पर हम कुछ नहीं कर सकते। एक्सपायरी जो अवेलेबल, जैसे कि क्रिप्टोस में हमने देखा था, यहाँ पर डेली एक्सपायर नहीं होता। और यहाँ पर आपको ये ऐसा नहीं है कि अब पीएनबी में अवेलेबल नहीं है कि हर थर्सडे वो एक्सपायर हो, तो यहाँ पर स्ट्राइक मतलब जो एक्सपायरीज हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर गिवन है। ज़रूरी नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया था ईशा, मयंक, क्या ज़रूरी है कि हम मतलब क्या कहते हैं एक्सपायरी तक होल्ड करके उसको रखें? अगर मुझे प्रॉफिट दिख रहा है तो मैं पच्चीस जनवरी का ना लेकर अगर मुझे नौ जनवरी को अगर प्रॉफिट दिख रहा है तो मैं निकल नहीं सकता क्या मार्केट से बाहर? कोई रोक लेगा मुझे, है ना? रोक लेगा मयंक? नहीं, है ना? <laughs> कह रहा हाँ सर, ठीक है। तो ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी, हाँ मयूर ने सही बोला, रोक कर दिखा है। अब देखो आपको यहाँ पर ना क्या होगा कि यहाँ पर आप आओगे तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। वैसे भी आप यहाँ पर आओ, वैसे भी अभी मैं धन का भी दिखा दूंगा। आप यहाँ पर आए, आपको दिख रहा होगा ये एक येलो कलर का बॉक्स है, एक ही येलो कलर का बॉक्स है और बीच में कोई कलर नहीं है। तो होता क्या है यहाँ पर, ये है, ये जो है ये करंट मार्केट प्राइस चल रहा है अभी, ये स्ट्राइक प्राइस 57 की इसकी पीएनबी का रेट चल रहा है। ये ऊपर वाले स्ट्राइक प्राइसेस हैं, नीचे वाले सॉरी, ठीक है, क्योंकि ये 56, 55, 54 और ये ऊपर वाले स्ट्राइक प्राइसेस है 58, 59, वही जैसा कि हमने क्रिप्टोस में देखा था, बस वही अलग अलग चार्ट के बस वो वेरिएंट और कुछ नहीं है, जैसा कि बिल्कुल हमने सेम क्रिप्टोस में देखा था, बस वही है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने इधर देखा था, सेम चीज़ वही है, कोई कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। ये स्ट्राइक प्राइसेस थे हमारे, आपको यहाँ पर भी दिख रहा था, ये देखो ये ग्रे कलर का बॉक्स है, अगर आप इसको ध्यान से देखो ना, वैसे ब्लैक चार्ट है, ये ग्रे कलर का बॉक्स है ये, और इतने पे एथीरियम ट्रेड कर रहा था। इसके ये हैं इसके नीचे वाले स्ट्राइक प्राइसेस, क्योंकि 1200, 1100, 1000, और ये ऊपर वाले स्ट्राइक प्राइसेस, ठीक है, क्योंकि वो डिसेंडिंग ऑर्डर, ये असेंडिंग ऑर्डर में देता है, लेकिन रियल चार्ट आपको पता है कि नीचे से ऊपर जब जाता है तब प्राइसेस बढ़ते हैं। तो हमें उससे कंसर्न नहीं है कि क्या बॉक्स है, कौन सा कलर है। मैं यहाँ पर ये नौटंकी करने आया ही नहीं हूँ, मुझे इन सब, मुझे कोई दिमाग ही नहीं लगाना इन सब में, ये क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ये मनी मनी पर है कि नहीं है। मुझे चाहिए एक्सपायरी, और मुझे यहाँ पर वीकली मतलब अपना जो है एक वीकली के बेसिस पर मुझे प्रैक्टिस करनी है। अभी तो मैं वैसे भी प्रैक्टिस जोन पे हूँ, मुझे इन सबसे कुछ नहीं लेना देना कि ये कहाँ चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। मैंने भैया अपने ट्रेडिंग व्यू पे दो रेंज बना रखी है, मैंने यहाँ पर रेंज बना रखी है और मुझे कॉल शॉर्ट करना है और पुट शॉर्ट करना है। अब मैंने पुट शॉर्ट करने का जो नंबर ले रखा है वो क्या ले रखा है, सेम वही क्रिप्टो, क्रिप्टो वाली नॉलेज अपनी अप्लाई करो। कितना ले रखा है मैंने यहाँ पर, क्या दिख रहा है आपको, 49.15। ओके, चलो देख लेते हैं इसको, ऐसा कुछ अवेलेबल है क्या। 49.15 का स्ट्राइक प्राइस। हाँ, और कौन सा क्या करना है मुझे यहाँ पर, पुट को शॉर्ट करना है। तो अपने चार्ट पे ना पहले से ही लिख कर बैठ जाया करो ताकि आप ना कंफ्यूज ना हो कि यार अब यार मैं इस ऑप्शन चेन पर तो आ गया, आ गई यार, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा यार कहाँ कॉल है कहाँ पुट है और क्या शॉर्ट करना है क्या लॉन्ग करना है। नहीं, आपको अभी सिर्फ पुट शॉर्ट करना है। और जैसा कि क्रिप्टो स्टार्स में था बिल्कुल सेम चीज़ है, बिल्कुल सेम चीज़। देखो इस जगह पर आपके लिखे हुए कॉल्स और इस जगह पे लिखे हुए आपके पुट्स, ठीक है। ये ऑप्शन ग्रीक्स कहते हैं इसको, मतलब इस पूरे टेबल को कहते हैं हम लोग। ये जो नंबर दिख रहे हैं, बॉक्सेस बने हुए हैं, लाल पीले नंबर दिख रहे हैं हमें, ये इसको हम लोग ऑप्शन ग्रीक्स कहते हैं, जैसा कि मैंने आपको वहां पर बताया था। वो ऑप्शन ग्रीक्स था क्रिप्टो की मार्केट का और ये है इंडियन stocks का, ठीक है। हम्म, हाँ, ये है कॉल साइड और ये है पुट साइड, ठीक है। अब कितना था, 49.15। तो 49.15 का यहाँ पर कुछ अवेलेबल है क्या? यस, 49.15। क्या मैं ऐसा मान के चल लूँ 49 के बाद 50 दिख रहा है तो 49 ले लूँ राउंड फिगर में? अगर वो 0.60 होता, 0.75 होता तो मैं 50 ले लेता, ठीक है। मतलब 49 या 50 में से किसी भी एक को चूज कर लूँ, चलेगा, चलेगा। और यहां पर अगर आए तो क्या करना है, पुट को शॉर्ट करना है, पुट को। तो पुट है राइट साइड, दिख रही है, पुट है राइट साइड, इस साइड है पुट्स, राइट साइड, ये सारी पुट्स हैं, ठीक है। मैं आया यहां पर और ये है 49 का किसका ऑप्शन है? <clears throat> अच्छा नहीं, कोई बात नहीं, 49, ओके।
और ये इतने का प्रीमियम है यहाँ पर, अगर आप देखो, वो उससे आपको मतलब नहीं है, आपने तो सिर्फ 49 देखा, ठीक है। Bid quantity, bid ask, ask ये है थर्ड कॉलम इसका, तो ये 49, अच्छा ठीक है, 0.40 पे 49 का ये है, 0.40 पे आपको इतना प्रीमियम खाना है। ये एक्सपायरी तक आपको, एक्सपायरी कब की आपकी, यहाँ पर क्या मिल रहा है आपको एक्सपायरी पीएनबी लेटेस्ट 25 जैन, ये आपको खाना है प्रीमियम, ठीक है। वो छोड़ो, आपको आपकी एक्सपायरी मिल गई 49, ठीक है, पुट शॉर्ट हो जाएगा आपका यहाँ पर। उसके बाद आओ यहाँ पर कॉल शॉर्ट, हाँ तो वो 49 पे हो रहा है, तो मैं इस लाइन को उठा के थोड़ा सा ऐसा कर देता हूँ कि ये 49 तक हो जाए, राइट, लाइक हम्म ठीक है, 49.05 49 ही है। मैंने ऊपर क्या चूज कर रखा है, 62, 62 अवेलेबल है क्या? यस, 62 अवेलेबल है। और राइट साइड थे कॉल्स, इस साइड अवेलेबल है, सॉरी राइट साइड अवेलेबल थे पुट्स, इस साइड अवेलेबल है कॉल्स। आप देख लो चाहे भले यहाँ पर, ये देखो इधर है आपके कॉल्स अवेलेबल लेफ्ट साइड, तो यहाँ पर आप आए और ये रहा आपका इस साइड कॉल्स, तो ये अवेलेबल है क्या? यस, यहाँ पर अवेलेबल है, 62 का आपको यहाँ पर दिख रहा है, दिस इज अवेलेबल। अब इसके अंदर देख रहे हो चेंज कैसा आया, देखो ये देखो माइनस इतना इतना, ये जो आपको दिखता है ना, ये माइनस टू पॉइंट जीरो हो चुका है, मतलब ऐसे ऐसे रेट, इसका मतलब इतना प्रीमियम खाया जा चुका है इनका, इतना प्रीमियम खाया जा चुका है। जिन्होंने कॉल ली थी वो कॉल इतनी नेगेटिव चल रही है अभी, फ्राइडे से लेकर जो सैटरडे संडे जो होता है, सैटरडे संडे भी ऑप्शंस देखिए होता है। आपको एक मैंने बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी ना मिसबा, याद है, टाइम फैक्टर, टाइम डिके। तो जिसने यहाँ पर कॉल बाय करा है ना, मतलब 62 का जिसने मयूर यहाँ पर कॉल बाय करा है ना फ्राइडे को या किसी भी दिन, 0.20 उसका घाटे में चल रहा है वो टाइम डिके की वजह से, और मंडे तक तो और, और नेगेटिव में हो जाएगा। और मिसबा इंटरेस्टिंग चीज़ सुनोगे, पीएनबी का लॉट साइज होता है 16,000 शेयर्स एक साथ, एक साथ ही मिलते हैं। मयूर सोच के देखो बंदा कहाँ गया होगा और मंडे तक कहाँ जाएगा। लेकिन यही ऑप्शन सेलर अगर हम लोग होते, ये 0.20 का ये जितना ये चेंज हुआ है, ये सब हमारी जेब के अंदर, ये सब हमारी पॉकेट के अंदर, क्योंकि ये जो डिके हो रहा है, अ, मिसबा, ये जो चेंज हो रहा है, इसी को तो खाएंगे हम लोग, इसी को तो खाएंगे।
है कि नहीं? तो यहाँ पर आपको बिड प्राइस जो है 27 का ये है, 62 कितने का है, 0.70। आप सोच के देखो ये 0.70 है, मतलब आपके पास हालांकि कैपिटल अच्छा खासा होना चाहिए, वो भी मैं बताऊंगा कि कैप-, कम कैपिटल में ये सब कैसे कर सकते हैं, लेकिन 0.70 और एक्सपायरी तक 25 जनवरी तक आपको इसको जीरो करना है। पीएनबी का लॉट साइज होता है 16,000 शेयर का, मिलता ही है, मैंने आपको बताया था फिक्स होता है अलग अलग स्टॉक का। अब 0.70 उसको आपको जीरो करना है, यानी कि मैं ऐसा मान लूँ कि आप चलो 0.70 पे नहीं, 0 पॉइंट बहुत ऐसा पकड़ लेते हैं कि आप, आ, 50 पे, ठीक है, 50 पे आप इसको कट कर दोगे, तो यानी कि पूरा आपके पास 0.50 होगा और 16,000 के आपका एक लॉट साइज होता है। ये एक साइड का प्रॉफिट आपका। क्या, क्या बुरा है इसके अंदर बातों बताओ। दूसरी साइड चलो आपकी नेगेटिव भी चल रही होगी, कुछ भी कर रहा होगा, चलो वहाँ पे मान लेते हैं कि 4,000 का 3,000 का लॉस चल रहा होगा दूसरी साइड, लेकिन ओवरऑल प्रॉफिट तो ये आ जाएगा ना आपके पास बैठे बैठाए। ना आपने दिमाग लगाया, ना आपने, अ, कुछ प्रॉपर वो बनाना पड़ा आपको कि, अ, सप्लाई जोन प्रॉपर कहाँ है क्या है। लेकिन पीएनबी का ये प्रेडिक्ट करना कि भैया पीएनबी यहाँ से ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, उसमें पूरा पैसा खो जाएगा। अब मुझे एक बात बताओ ज़रा, जैसे मुझे एक बात बताओ मयंक या ईशा, आप बताओ ज़रा, इस साइड पर मिसबा ने करी होती ये वाली कैंडल पर पुट बाय और मैंने करी होती कॉल बाय, अभी कौन प्रॉफिट में दिख रहा है आपको? कौन चल रहा होता प्रॉफिट में? कोई नहीं, जीरो सम गेम हो जाता। मतलब इतना सा नीचे आने पे भी ना, मतलब ज्यादा हमें वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये मूवमेंट अगर हल्की फुल्की करेगा भी, लेकिन यहां पर हल्की फुल्की करने के बाद भी मिसबा प्रॉफिट क्यों नहीं होगा? ये नीचे तो आएगा, नीचे तो आएगा, प्रॉफिट क्यों नहीं होगा? क्या, क्या फैक्टर वर्क करेगा हमारे अगेंस्ट में यहाँ पर? टाइम ठीक है। और देखकर देख लो, चाहे भले देखकर देख लो, ये 56 है ना, कहाँ गया ये, ये 56 है ना, परसेंटेज ऑफ चेंज यहां पर देखकर आपको खुशी हो रही होगी कि ये 0.15 बड़ा है, 0.15 ये कॉल, ये पुट बड़ा है, क्योंकि पुट हमें नीचे दिख रहा है, लग रहा होगा, लेकिन ये टाइम डीके जो है ना ये खा जाएगा, क्योंकि ये कॉल, ये पुट है बाय करना। लेकिन वो टाइम डीके अगर हमने इसको सेल कराओ ना, ये भले ही हमारे अगेंस्ट में जा रहा हो, लेकिन फिर भी वो टाइम डीके का फायदा मिलेगा हमें। तो खैर इतना नहीं सोचना, अभी तो वो बात की बात है, अभी तो आपको सिर्फ स्ट्राइक प्राइसेस पे वर्क करना है कि आप इसको यहाँ पर टिका के रख सको 25 जनवरी तक। और 25 जनवरी अगर मैं नीचे देखूँ यहाँ पर ये, ये आ रही है डेट, या सॉरी ऑल्ट वी, हम्म, ये है 25 जनवरी यहाँ तक।
यहाँ तक पहुंचाना, ये रेस है इसकी, ये रेस का पॉइंट है, इसका हर्डल बस आपको यहाँ से यहाँ तक, बस ये बंदा ना आपका, आपका बंदा जो है ये ट्रैक से नहीं भटकना चाहिए। आपने जिसको ट्रेनिंग दी है बस ये कैसे भी करके इसके ट्रैक से ना भटके कि ये यहाँ, यहाँ से चाहिए, यहाँ से जाके रेस कंप्लीट कर ले, चाहिए यहाँ से कर ले, चाहिए यहाँ से कर ले, चाहिए यहाँ से कर ले, कोई बात नहीं, लेकिन बस ये इधर ना जाए कि इधर चला गया या इधर निकल गया, ये गलत फैक्टर है। बाकी सारे के सारे आपके फेवर में वर्क करेंगे। और उसमें एक फ़ायदा ये है कि अगर आपका प्लेयर आपको दिख रहा है कि हाँ वो रेस ट्रैक की तरफ जा रहा है, तो ज़रूरी नहीं आप उसको रेस कंप्लीट करवाओ 25 जनवरी तक, आप बीच में कट कर दो ये ट्रेड, ये लो। कौन कह रहा है 8000 का प्रॉफिट निकालने को, कौन कह रहा है? 800 रुपये बने तो निकल जाओ, ज़रूरी थोड़ी ना है, तो निकल लो, कट कर दो, किसी और में एंटर कर दो। बताओ समझ में आए? अब ये तो हो गया कि एनएससी के आप ऑप्शन के चेन को आप देख रहे हो। सिंपली अगर आपको <clears throat> जो स्ट्राइक प्राइसेस लेने हैं, बेस्ट तो वैसे ही यही है कि आपको पूरा का पूरा ऑप्शन चेन जैसे दिख जाएगा। आप ये भी कर सकते हो कि आप यहाँ पर धन पर गए, जिस जिसने धन में अकाउंट बनाया मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल रखा है उसका, आप यहाँ पर गए, आप यहाँ पर आए, ठीक है। उसके बाद आप जाओ मार्केट्स पर, ऑप्शंस पर जाओ, ठीक है, और यहाँ पर आप अपना पीएनबी सर्च कर लो। ये रहा पीएनबी, और पीएनबी की ऑप्शन चेन आपको यहाँ दिख जाएगी। पीएनबी अभी इतना चल रहा है ये, ठीक है, अभी इतना चल रहा है ऑप्शन चेन। सेम चीज़ है वही जो आपने वहाँ देखी, सेम चीज़ है। यहाँ पर आप आओगे, यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा। ये है पुट साइड, देख लो, ये है पुट साइड, ये है कॉल साइड।
ठीक है। अभी जो ये बीच में बॉक्स आपको दिख रहा है ना, ये इसका करंट मार्केट प्राइस है 59.95 पे फ्राइडे को बंद हुआ है। ये इसके नीचे वाली साइड है रेट्स और ये ऊपर वाले रेट्स हैं 59 से 60, 61, 62, 63 और ये 58, 57, 56, 55। वही सेम चीज़ जैसा कि हमने यहाँ देखा था। ये देखो जैसा कि हमने यहाँ देखा था, मुझे यहाँ पर देखना थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगता है, ठीक है। <clears throat> अब मेरा स्ट्राइक प्राइस क्या था, वही चीज़ 49.05 और 62 का एग्जैक्ट क्या मुझे मिल रहा है क्या, तो 49.05 वो तो मिलेगा ही, ऑब्वियसली बात है। 49.05 यस, 49 का अवेलेबल है मेरे पास, 05 क्या मतलब 49 का अवेलेबल है मेरे पास। और पुट साइड, पुट साइड का मतलब है मेरा ये चीज़, इसको मिटाते हैं, और ये 49 का पुट साइड शॉर्ट करने को दे रहा है क्या परमिशन? यहाँ पर तो डायरेक्टली हो भी जाता है, कभी कर भी मत देना ऐसा करके कि एकदम से दबा दो उसका बटन। ये है शॉर्ट, ठीक है। मतलब ऐसा कुछ नहीं होता, मतलब फंड नहीं जाता तब तक कुछ नहीं होगा ऐसा, तो ये कैंसिल ही हो जाएगा, अभी तो वैसे भी मार्केट ओपन नहीं है, लेकिन फिर भी एक बात बता रहा हूँ मैं कि यहाँ पर ये आपका अवेलेबल है शॉर्ट। और ऊपर से मुझे कॉल शॉर्ट करना था, कॉल है मेरा सिक्सटी टू, सिक्सटी टू का कॉल, कॉल इस साइड है लेफ्ट साइड, 62 के लिए मैं आऊँगा नीचे और यस मेरे पास अवेलेबल है यहाँ पर 62 कॉल, तो यानी कि मुझे मिल रहा है ये चीज़। कॉल साइड का इतना प्रीमियम कलेक्ट कर सकता हूँ मैं एक्सपायरी तक 0.75, और अगर मैं बात करूँ पुट साइड की तो वो 49 था, 49, तो उसका मुझे इतना मिल जाएगा, कहाँ गया 49 का ये वाला पार्ट 0.30। ओके, बस मेरे को ये देखना है, और किसी को चुन लो कोई बात नहीं, ये तो हमने एक देख लिया, और किसी को सेलेक्ट कर लेते हैं ज़रा, बताओ किसी और का नाम बताओ, इसको मिटा देते हैं लोग। हम्म, किसी और का नाम बताओ, बोलो बोलो आराम से। H D F C, H D F C कौन सी कॉल एक्सपायर हो गई है? देखो जितनी भी ये कॉल्स हैं ना, जैसे ये जो आ रही है मतलब वो करके आ, आपको ट्वेंटी फिफ्थ ये जो है ये आपने डाल दिया ना यहाँ पर 25 जनवरी, अब ये 25 जनवरी की ही एक्सपायरी है सारी की सारी, हाँ तो ये सोचना ही नहीं है, ये यही तो फ़ायदा है इसका। और धन भी ये वाला काम करके दे रहा है, धन भी ये वाला काम करके दे रहा है। इधर आ, एक मिनट में ऊपर जाता हूँ, हाँ ये देखो ये आ गया पच्चीस जनवरी की। उसके बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पर तेईस फरवरी मिल रहा है और उसके बाद आपको मिल रहा है उनतीस मार्च। अब इतनी टाइम तक के तो यहाँ पर तो देखो अब कोई वॉल्यूम ही अवेलेबल नहीं है, अभी तो कोई यहाँ पर ट्रेड ही नहीं कर रहा। ऑप्शंस तो आ गए हैं, ये धीरे धीरे करके बढ़ते चलेंगे। जैसे फरवरी आएगा तो ये धीरे धीरे करके बढ़ते चलेंगे। फरवरी के अंदर भी जैसे अगर आप देखोगे तो अभी बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है चार्ट, इतना इतना ही अवेलेबल है जितना आपको दिख रहा है। और सब अब ये जीरो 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 इसलिए रखें क्योंकि यहाँ पर अभी कोई ट्रेडिंग कर नहीं रहा है, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, कोई इतना बेवकूफ़ नहीं होता कि मतलब ऑप्शंस की सेल, Option Selling चलो एक अच्छी चीज़ है, लेकिन इतना दूर का फिर लोगों को लगता है भाई पच्चीस जनवरी आया नहीं है, पच्चीस फरवरी, तेईस फरवरी, डेढ़ महीना पैंतालीस दिन का मैं इतना क्यों लेकर मैं बैठ जाऊँ, इतना कोई नहीं करता है, ठीक है। तो ये है पच्चीस जनवरी भी क्योंकि अच्छा खासा दूर है, और ये भी इसलिए क्योंकि यहाँ पर ये थोड़ा साइडवेज ही रहता है ज़्यादा ये स्टॉक, इसलिए आपको अवेलेबल नहीं है अभी। जैसे लेकिन आपने एच डी एफ सी बोला ना, मैं आऊँगा एच डी एफ सी पर। एच डी एफ सी कौन सा जाऊँ, bank, H D F C, H D F C life insurance, कौन सा बैंक था, ठीक है ये गए। ऑप्शन चेन इसकी अवेलेबल है, और इधर भी देख लो सेम, यहाँ पर भी मैं आपके आपके लिए डाल देता हूँ। H D F C bank Nifty का पार्ट होगा H D F C bank, इसकी एक्सपायरी पच्चीस जनवरी, ठीक है। और यहाँ पर आप अगर देखोगे ये रहा, और करंट मार्केट प्राइस इसका वन सिक्स टू सिक्स, सोलह सौ के आसपास। ये प्रॉपर दिखा देता था आपको कि मतलब बंद किस पे हुआ है। वन सिक्स टू सिक्स इसका चल रहा है, और ये आपको ऑप्शन चेंज जो है एन एस ई का दिखाता है, सोलह सौ के आसपास चल रहा है। खैर हम इसको छोड़ते हैं, पहले हम यहाँ पर आते हैं H D F C bank, ठीक है। डेली के चार्ट पे हूँ मैं, और एक मैं मान लेता हूँ ये वॉलेटाइल है थोड़ा सा, मैं इसका चार्ट ले लेता हूँ, वीकली ले लेता हूँ मैं इसका चार्ट, ठीक है। वीक पर ये कितनी कितनी मूवमेंट कर सकता है, थोड़ा सा मैं इसके ऊपर लेना चाहूँगा, एक ये, एक ये, क्योंकि ये वॉलेटाइल लग रहा है। वन सेवन एट ज़ीरो और वन वन फाइव नाइन, One seven eight zero, yes available है, ये देखो वन सेवन एट ज़ीरो दिखा सबको, दिखा वन सेवन एट ज़ीरो। लेकिन वन सेवन एट ज़ीरो क्या है मेरा, क्या है मेरा, ऊपर से मुझे क्या करना है, कॉल शॉर्ट करना है, है ना, कॉल शॉर्ट करना है। तो यहाँ पर मैं आया, ये, ये हो जाएगी कॉल शॉर्ट, ठीक है। वन पॉइंट टू फाइव का प्रीमियम है इसका, ओके, इतना मिल जाएगा एक्सपायरी तक, पच्चीस जनवरी तक। और ऊपर से क्या करना, नीचे से करना है पुट शॉर्ट वन वन फाइव नाइन, तो वन वन फाइव नाइन ये रहा, sorry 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 one one five nine. Weekly का ज़्यादा दूर हो गया है, इधर कर देते हैं वन टू सेवन ज़ीरो, वो काफ़ी दूर है क्योंकि वन टू सेवन ज़ीरो ये अवेलेबल ही नहीं है, फिर डायरेक्टली अवेलेबल है। तेरह सौ मिल रहा है, तेरह सौ करके देखो तो कहाँ बैठेगा, हाँ ठीक है, चलो यहाँ पर ठीक है, तेरह सौ, थर्टीन हंड्रेड मिल रहा है, काफ़ी दूर का, ठीक है, तेरह सौ। और नीचे से क्या करना है, पुट शॉर्ट करना है, तो बस। वैसे देखो मैं एक बात सबको क्लियर कर दूं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, अभी ये हमारा पार्ट ही नहीं है, अभी जो trading in the zone elementary classes चल रही हैं दूर दूर तक इसका कोई संबंध ही नहीं है अभी इससे। अगर ये ऑप्शन अभी से मैं बताना इसलिए कर रहा हूँ तो ताकि बाद में जाके सब कुछ सीखने के बाद ना इसमें उसमें मंथ वेस्ट ना हो कहीं। फिर क्या है, लोग ना इसको दो दो महीने प्रैक्टिस करते रह जाते हैं, यार ये क्या है, स्ट्राइक प्राइस कैसे चुनते हैं, चार्ट कैसे देखते हैं। मैं आपको मुश्किल रास्ते से लेकर अभी से इसलिए गुजर रहा हूँ ताकि आने वाली चीज़ें आपके लिए आसान हो जाए। कोई बात नहीं, जिसको, जिसके पास अगर ये धन नहीं है या जिसको स्ट्राइक प्राइसेस अभी नहीं करना, आप मान लो कि आपने यहाँ पर स्ट्राइक प्राइसेस ड्रॉ करी है, ठीक है, वो तो बस मैं इसलिए कहता हूँ ताकि आपको पता लग जाए। जैसे अब जैसे इसकी एक्सपायरी भी, इसकी एक्सपायरी भी पच्चीस जनवरी की है, तो अब आपको ये पता लग जाएगा कब तक होल्ड करके रखना है। वरना आप तो पता है क्या खुश हो जाओगे, आप तो वीकली चार्ट पर आए, आप पता है, आप पता है मुझे मैसेज करोगे सर दो घंटे हमने इसको रोक कर रख, रख लिया, हम बन गए ऑप्शन सेलर। सर मैंने वीकली चार्ट है ये, वीकली चार्ट, आप कहोगे सर पूरे ना दो दिन तो होल्ड करके रख लिया मैंने इसको, ये गया ही नहीं, ये ऊपर वाली रेंज नहीं तोड़ी इसने, नीचे वाली रेंज नहीं तोड़ी, सर सही है मैं कर लूँ ऑप्शन, option Selling. ऐसे नहीं होती है। तो ये है यहाँ पर डेली का अगर हम इसे बनाएं 25 जनवरी है ना, यस ये रहा ऑल्ट वी, ये है 25 जनवरी, यहाँ तक पहुँचाना है इसका डेली, डेली के बेसिस पर, डेली के बेसिस पर नहीं, मतलब मैंने चार्ट तो वीकली लिया है, वैसे डेली का चार्ट ये रहा आपके सामने, आपको उसको यहाँ तक पहुँचाना है, ठीक है। आप चाहते तो डेली पर भी ले सकते थे, ऐसा कुछ नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बताओ, ठीक है। अभी थोड़ा सा अगर ये गया भी, जैसे अगर आप इसकी मूवमेंट देखो, आप इसकी मूवमेंट देखो, थोड़ा सा इसको जूम कर देते हैं। अब इसकी मूवमेंट अगर ये गई भी, आपको पता है क्या होता है, मतलब मैं रियल आपको एग्जीक्यूशन बता रहा हूँ, किसी भी चीज़ का, किसी भी चीज़ का एग्जीक्यूशन, क्रिप्टो तो 24 आवर रनिंग है। थर्सडे को जब एक्सपायरी हो जाती है ना, या जब भी एक्सपायरी होकर निकल गई है, उसी दिन अपनी स्ट्रैटेजी बनाओ और मार्केट खत्म होने से पहले 3:30 इंडियन स्टॉक की बात कर रहा हूँ मैं, 3:30 पीएम से पहले आप इसको लागू कर दो, इंप्लीमेंट कर दो, इंप्लीमेंट कर दो। और आपने जब इंप्लीमेंट कर दिया ना, अगर इसे आपने जब इसे इंप्लीमेंट कर दिया तो फिर क्या होता है, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, यहां पर टाइम डीके वर्क करता है, यहां पर टाइम डीके का फैक्टर वर्क, वर्क करता है। मिनिमम से मिनिमम मैं आपको बता रहा हूं, साढ़े चार सौ से साढ़े आठ सौ रुपये आपके पास मंडे पे होते हैं, बिना कुछ करे। आप नहीं वेट कर रहे 25 जनवरी वगैरह भाड़ में गया, लेकिन जैसे ही पच्चीस जनवरी, 25 जनवरी की एक्सपायरी निकली और नेक्स्ट एक्सपायरी पे आपने स्ट्रेटजी बनाई, थर्सडे को एक्सपायर, फ्राइडे सैटरडे संडे का टाइम डीके का फायदा उठा लो। मंडे को आप देखोगे पक्का, आप, मैं आपको बता रहा हूँ कि आपके साढ़े चार सौ, तीन सौ, ढाई सौ, साढ़े आठ सौ, हज़ार प्रॉफिट पे खड़े हो गए। मिनिमम यही होता है, मिनिमम साढ़े चार सौ और आठ सौ की रेंज में ही होता है। इतना वर्क करेगा ही करेगा। आपने कुछ नहीं करा, आपकी स्टॉक कहीं मूव नहीं करा, लेकिन वो बस वो टाइम फैक्टर आपको यहाँ पर दे देता है पैसा। अब यहाँ पर एक बात बताओ जरा ईशा, कुछ दिमाग लगाना पड़ा हमें, कुछ हमें मतलब वो देखना पड़ा कि drop base rally, rally base drop या कुछ भी करके बताओ। और इसकी, इसकी रेंज बता रही है कितने दिनों से, देखो जरा यहाँ पर ये ऐसे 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 करके घूम रहा है, ये ऊपर जाएगा भी तब भी नीचे आएगा, ये यहाँ जाएगा तब भी जाएगा। जब तक ये इस रेंज, ये यहाँ पर भी जाके खड़ा हो जाए तब भी मुझे प्रॉफिट, ये साइडवेज जा रहा है तब भी मुझे प्रॉफिट, ये यहाँ जा रहा है तब भी मुझे प्रॉफिट, ये यहाँ जाके रुक रहा है तब भी मुझे प्रॉफिट। और किसी की भी डायरेक्शन अगर ऐसे गई है, जैसे इसने इस लाइन को टच करा, मान लो मैंने यहाँ पर Option Selling करी होती, अब मेरा पोर्टफोलियो हो गया नेगेटिव, मेरा पोर्टफोलियो हो गया नेगेटिव, कोई बात नहीं, एक्सपायरी थोड़ी ना आई है। उसके बाद ऊपर गया, फिर पॉजिटिव हो गया, फिर पॉजिटिव हो गया। इस लाइन के मान लो पास जा रहा था नेगेटिव, नेगेटिव, लेकिन कोई बात नहीं, फिर से नीचे आ गया। यहाँ पर गया नेगेटिव, फिर से ऊपर आ गया, यहाँ गया नेगेटिव, फिर ऊपर आ गया, आता रहा आता रहा, साइड वेज घूमता रहा घूमता रहा, यहाँ तक गया, जाने वाला था, मान लो यहाँ तक भी चला गया, यहाँ तक भी चला गया, वापस अगर घूम कर आ रहा है, ठीक है, सब बढ़िया चल रहा है, साइडवेज साइडवेज साइडवेज, नीचे जाकर फिर साइडवेज साइडवेज, फिर sideways sideways sideways, market sideways ही घूमता रहता है। और इसी को लोग समझते नहीं है, लोग अंधाधुंध लगे हुए हैं कॉल बाय करने, पुट बाय करने, Nifty bank Nifty. Nifty bank Nifty का आविष्कार ही, बर्थ ही सिर्फ Option Selling के लिए हुआ था। जिस दिन कोई उसकी हिस्ट्री जान जाएगा ना, जो कि हम पढ़ेंगे ऑप्शन की क्लासेस में, आप कभी भी ऑप्शन बाय तो करोगे नहीं यार, आप कैसे पूरा इंडेक्स बाय कर सकते हो? निफ्टी का मतलब होता है 50 बेस्ट टॉप परफॉर्मिंग कंपनीज। 50 का चार्ट आपको हर टाइम फ्रेम पर कौन डिमांड जोन में है, कौन सप्लाई जोन में है, बेस कैंडल बनी है, रैली बनी है, ड्रॉप बनी है, सारा दिमाग के अंदर है। उसके बाद निफ्टी की मूवमेंट डिसाइड होती है। भाई मुझे नहीं करनी इतनी मेहनत, फुल टाइम ट्रेडर थोड़ी ना बनना है, मुझे नहीं करनी इतनी मेहनत, मुझे नहीं बैठना स्क्रीन के आगे, मैं क्यों ये करूं? मैं तो भाई ये फ-, मैं तो ये करके रखूंगा कि ये निफ्टी है ना, तो निफ्टी इस रेंज को नहीं तोड़ेगी एक हफ्ते तक, एक महीने तक, या जो भी करके, निफ्टी नहीं तोड़ने वाली इस रेंज को, मैं इस पे बेट करूंगा। मैं ये नहीं कह सकता कि अगले दिन ये यहाँ से उठ जाएगी, ऐसे उठ जाएगी, यहाँ से नीचे आ जाएगी, मैं पुट ले लेता हूँ, कॉल ले लेता हूँ। करना मुझे बनना ही नहीं फुल टाइम ट्रेडर। मैं अपनी, अपनी दिल की धड़कनें बढ़ाना ही नहीं चाहता, मैं तो 100 चीज़ों में मतलब एंजॉय करना चाहता हूँ, और मुझे नहीं पसंद है बार बार स्क्रीन पर वो बैठे यहाँ पर देखना। तो ये चीज़ है, समझ में आया है आपको? बताओ पूरा का पूरा फंडा समझ में आया? तो आज आपने ये जो आज से जो आपने ये सेकंड होमवर्क करना है, एक बार के लिए हम इसको क्लोज कर देते हैं। आज से जो आपको ये सेकंड होमवर्क करना है, सेकंड होमवर्क मतलब क्या, एक आप रख कर बैठोगे अपना, जैसा कि मैंने आपको बताया डेली बेसिस पर, एक आपका हो गया नंबर 1 क्रिप्टो, अब आपका आज दूसरा ऐड हो गया इंडियन स्टॉक, और इसके लिए मैंने आपको ऑप्शन चेन बता दी इसकी कैसे आप देखोगे, या तो धन से या सिंपली आपके पास अगर वहाँ पर अकाउंट नहीं है, आप NSE option chain Google Chrome पे लिखो, एक्सपायरी ज़रूर देखनी है दोनों की, कोई भी हो एक्सपायरी ज़रूर देखनी है, इसकी भी इसकी भी। तो ये है, आपको एक्सपायरी इसकी देखनी है, बाकी तो सारा मामला सेट है। ओके क्लियर। इसके बाद हमारी दो चीज़ें रह गई हैं, एक मेरे को आपको बताना है इसके बारे में, हमारा कमोडिटी, मतलब ये आपका crude oil, natural gas, gold, silver, platinum, और एक इसके बाद बताना है मुझे फॉरेक्स। फॉरेक्स भी ना क्या कि अगर मैं इसको कहूँ करेंसी पेयर्स, This is the best thing which you can do in life, best thing. Mayur, you just need 21K and 5 to 10% return every week और एवरी 15 डेज। ट्वेंटी, ट्वेंटी वन परसेंट की नहीं, सॉरी, 21K चाहिए हैं और 5 टू 10% रिटर्न। बिल्कुल वॉलेटाइल नहीं होता क्योंकि ठहर कर रह जाता है। करेंसीज ऐसे नहीं होती हैं कि रातों रात बढ़ गई, आ, डॉलर जो हो जाएगा वो कल अस्सी रुपये से आठ हज़ार रुपये का हो जाएगा, ऐसा नहीं होता कभी भी वर्ल्ड में। और इसके लिए यहाँ पर हमें जो फ़ायदा पहुँचाता है करेंसी पेयर, करेंसी पेयर की ट्रेडिंग में, वो हमारे लिए जो काम करता है वो हमारे फेवर में काम करता है। कई लोग जानते नहीं है। ज़्यादा ऊपर जाएगी आरबीआई मॉरल सुएशन करके नीचे ले आएगा, ज़्यादा नीचे जाएगी तो करेंसी डिवैल्यूड ना आरबीआई फिर से ऊपर ले आएगा। ये हमारे लिए बेस्ट बडी का काम करता है, हमारे लिए कुछ होने ही नहीं देता, हमें रेंज टूटने ही नहीं देता। हाँ <laughs> आरबीआई को पता नहीं है लेकिन ये, और आरबीआई जानता है कि, अ, लोगों को नहीं ये वाली बात नहीं पता दैट, अ, यहाँ पर देखो यूएसडी आईएनआर लेटेस्ट इसकी एक्सपायरी 6 वाली तो हो चुकी है, नहीं नहीं ये तो फ्यूचर्स है, फट मतलब फ्यूचर्स होता है। 6 जनवरी का ये तो कॉल 6 जनवरी जा चुकी है, जा चुकी है। अगला यूएसडी आईएनआर जनवरी में कुछ अवेलेबल नहीं है क्या? जनवरी 6 7 छोड़ो जनवरी क्या लेना, फिर फरवरी का तो होगा। यस <clears throat> ये लो, ये, ये अवेलेबल है, ठीक है। जनवरी की दिखा देता हूँ, जैसे रे-, आपको रेट जानना है ना इसका सबको, ये रेट, अ, 6 जनवरी का जैसे ये है। अब इसका चार्ट इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि एक्सपायर कर चुका है, तो मैं आपको प्रॉपर रेट दिखा देता हूँ फरवरी वाला। हम्म, इसके ज़रा प्राइजेस देखना ज़रा, कितना लिखा है नीचे, 27 रुपये। हंड्रेड हंड्रेड क्वान्टिटीज़ की शॉर्ट करी जा सकती है। कितना मांग रहा है 100 क्वान्टिटी शॉर्ट करने का, या मतलब कॉल मतलब वो करने का। चलो शॉर्ट, अ, अगर जैसे ये ना, इसको हम क्या करते हैं, सेल साइड लगाते हैं और 10 क्वांटिटी कर देते हैं। ये कितना मांग रहा है नीचे, कितना मांग रहा है, 6000।
किसमें? नॉर्मल नॉर्म ट्रेडिंग मतलब आप इंटरडे करोगे, नॉर्मल मतलब होल्ड करके रखोगे। देख लो, एक लॉट इसका इतने का है, एक लॉट हज़ार क्वांटिटी है इसके अंदर एक साथ मिलती है। जैसे इस बार मैंने आपको बताया नहीं जैसे पीएनबी वगैरह एक साथ मतलब वो लॉट देते हैं आपको, ये एट थाउजेंड क्वांटिटी मिलती है। दो बढ़ा लो, तेरह सौ रुपये लग रहे हैं, चार पाँच ये कितना भी करके। और इसको कम भी करा जा सकता है, इसको कम भी करा जा सकता है। सौ जैसे वो दिखा रहा था पैंसठ हज़ार का, बीस हज़ार में करवा दूंगा सौ शॉर्ट, वो भी बता दूंगा कैसे होता है। मतलब वो अभी ऑप्शंस की बात है, अभी तो हम सिर्फ रेंज ड्रॉ कर रहे हैं, लेकिन रेंज रेंज में मैंने आपको बहुत कुछ बातें बता दी, बहुत कुछ। ठीक है, तो आपको इस चीज़ समझ में आ गई होगी। ओके, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.